शहर की ताज़ा खबरें देखने के लिए INBCN News को यूट्यूब पर लाइक करें, सब्सक्राइब करें, साथ ही बेल आइकन दबाना ना भूलें। शनिवार का दिन दिग्रस तहसील वासियों के लिए राहत की खबर ले आया। इस संदर्भ में कोविड केयर के सूत्रों ने INBCN को बताया कि आज सुबह जहां नौ corona पॉजिटिव रिपोर्ट सामने आई, वहीं तेरह मरीज पॉजिटिव से निगेटिव में तब्दील हुए। इसके बाद तहसील में कुल corona एक्टिव पॉजिटिव मरीजों का आंकड़ा 26 हुआ है। इन दिनों दिग्रस शहर और तहसील में corona संक्रमण प्रादुर्भाव की पीछेहाट देखी जा रही है। तहसील और शहर के नागरिकों के स्वास्थ्य के संदर्भ में यह राहत की खबर है। मालूम हो कि शुक्रवार को तहसील के कुल corona एक्टिव पॉजिटिव मरीजों की संख्या घटकर 30 हो चुकी है, वह अब 26 पर आ गई। इस संदर्भ में ईसापुर स्थित Covid care manager doctor Abhay Govindwar ने INBCN को फोन पर जानकारी दी। डॉक्टर अभय गोविंदवार के मुताबिक 1 अगस्त को लिए गए स्वैब में से शनिवार को जहां 9 रिपोर्ट पॉजिटिव पाई गई, वहीं कलसा ग्राम, लाख रायजी आदि ग्रामीण इलाकों सहित अन्य परिसर के कुल 13 लोग corona पॉजिटिव से निगेटिव भी हुए हैं, जिन्हें प्रशासकीय औपचारिकता के बाद घर भेज दिया गया। इसी कड़ी में शनिवार को कोविड केयर के सेंटर पर शहर तथा ग्रामीण इलाकों के नागरिकों का रैपिड एंटीजन किट के जरिए swab टेस्ट किया गया, जिसमें भाटीपुरा सहित फुलवाड़ी और श्रीरामनगर के कुल 50 लोग शामिल थे। खास बात यह रही कि सभी 50 टेस्ट निगेटिव आई। मालूम हो कि दिग्रस कोविड केयर सेंटर की टीम ने शुक्रवार को शहर के अंजुमन स्कूल परिसर में रैपिड एंटीजन टेस्ट के लिए भाटीपुरा के नागरिकों के लिए कैंप आयोजित किया था, जिसमें 50 में से 4 रिपोर्ट पॉजिटिव आई थी। बहरहाल शनिवार के दिन प्राप्त हुई 9 पॉजिटिव रिपोर्ट्स और 13 लोगों ने corona पॉजिटिव से निगेटिव में तब्दील होने के बाद खबर लिखने तक कुल corona मरीजों की संख्या 30 से घटकर 26 हो गई थी। आए दिनों घट रही corona मरीजों की संख्या की खबर सुखद जरूर है, फिर भी बतौर नागरिक हम सबका फर्ज बनता है कि हम शारीरिक दूरी का पालन करें, मास्क सैनिटाइजर का इस्तेमाल निरंतर रूप से जारी रखकर प्रशासन को सहयोग देते रहे, ताकि corona संक्रमण को दिग्रस शहर और तहसील से हमेशा के लिए खदेड़ा जा सके। INBCN News के लिए जुबेर खान की रिपोर्ट।